एनसीसी भर्ती में पूछे गए प्रश्न 100% सिलेक्शन कंफर्म होगा। आज की क्लास में होगा फ्री मॉडल पर 4, यानी नेक्स्ट 70 क्वेश्चन और मात्र 50 मिनट का टाइम आपको मिलेगा और 70 मार्क्स से पेपर होंगे। तो कौन बताएगा 70 में 70 सही, आपका सिलेक्शन कंफर्म है, ठीक है। और एक क्वेश्चन के लिए मात्र आपको 20 सेकंड का समय मिलेगा। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं आज का टेस्ट। जो लोग नए होंगे चैनल सब्सक्राइब कर लेंगे। सभी को जय हिंद। फर्स्ट क्वेश्चन है, एनसीसी में स्टूडेंट्स को क्या कहते हैं? Option A students, B soldiers, C militants या फिर डी कैडेट्स। टाइम शुरू हो चुका है। आंसर सभी का लिमिट टाइम में आपका टाइम इधर चल रहा है, ठीक है, इधर तो आंसर लिमिट टाइम में देना है। एनसीसी में स्टूडेंट्स को क्या बुलाते हैं ये बताना है। ऑप्शन आपके सामने है, स्टूडेंट्स, सोल्जर्स, मिलिटेंट्स या फिर कैडेट्स। चलिए फास्ट, टाइम अप। तो इसका करेक्ट आंसर होगा एनसीसी में स्टूडेंट्स को कैडेट्स बुलाते हैं, तो ऑप्शन डी वाले से ही। जैसे आपका अभी आप स्टूडेंट हो, आपका एडमिशन होगा तो आपके नाम के आगे उसमें जब आप एनसीसी में लिखोगे तो कैडेट्स लगा के लिखोगे, जैसे कैडेट मोहन कुमार, इस तरह से, ठीक है। नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन, हमारा संविधान कब लागू हुआ था? ऑप्शन ए 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, ऑप्शन बी 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को, ऑप्शन सी 26 नवंबर 1950 को, या फिर ऑप्शन डी 26 जनवरी 1950 को। टाइम शुरू हो चुका है। और जिनको भी एनसीसी लाना है आप ये टेस्ट पूरा देंगे, ठीक है, 70। और लास्ट में कमेंट करके बताइएगा आपका 70 में कितना सही हुआ, क्योंकि लिमिट टाइम में 50 मिनट में 70 क्वेश्चन कर रहे हैं। तो ये स्पेशल आप लोग के लिए किया गया है ताकि ज़्यादा रिवीजन भी हो और आपको पता चले आपने कितना प्रिपरेशन कर लिया। चलिए टाइम अप। तो हमारा संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था, तो ऑप्शन डी वाले सही है। Next question number third, H two O में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात कितना है? ऑप्शन एक अनुपात दो, ऑप्शन बी दो अनुपात एक, ऑप्शन सी तीन अनुपात एक, या फिर ऑप्शन डी एक अनुपात तीन। टाइम शुरू हो चुका है। क्वेश्चन बहुत ईजी है, आपको समझने की देर है। एच टू ओ जो कि वाटर का फॉर्मूला होता है, इसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात कितना है? एक अनुपात दो, दो अनुपात एक, तीन अनुपात एक या फिर एक अनुपात तीन। चलिए जल्दी सभी लोग, और 2 सेकंड का मात्र टाइम बचा है। टाइम अप। तो एच टू ओ में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात दो अनुपात एक का होता है, ठीक है, टू is to one, तो ऑप्शन बी वाले सही है। Next question number 4, McMahon line boundary कौन कौन से देश के बीच में पड़ती है? ऑप्शन है नेपाल और भारत के, बी भूटान और भारत के, सी म्यांमार और भारत के, या फिर डी चीन और भारत के। टाइम शुरू हो चुका है, सभी लोग जल्दी से बताएंगे।
मैकमोहन लाइन बाउंड्री कौन कौन से देश के बीच में पड़ती है, मतलब किन दो देशों को ये डिवाइड करती है? नेपाल भारत, भूटान भारत, म्यांमार भारत या फिर चीन और भारत को। चलिए जल्दी, टाइम अप। तो मैकमोहन लाइन बाउंड्री चीन और भारत के बीच में पड़ती है, ठीक है, ऑप्शन डी वाले सही है, चीन और भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, शिक्षा का अधिकार किस अनुच्छेद में आता है? ऑप्शन है अनुच्छेद ट्वेंटी वन, ऑप्शन बी अनुच्छेद ट्वेंटी वन बी, ऑप्शन सी अनुच्छेद ट्वेंटी ए या फिर ऑप्शन डी अनुच्छेद ट्वेंटी वन ए। टाइम शुरू हो चुका है, तो सभी लोग जल्दी से बताएंगे शिक्षा का अधिकार किस अनुच्छेद में आता है? अनुच्छेद ट्वेंटी वन, अनुच्छेद ट्वेंटी वन बी, अनुच्छेद ट्वेंटी वन ए या फिर ऑप्शन डी अनुच्छेद ट्वेंटी वन ए। Time up. तो शिक्षा का अधिकार ये अनुच्छेद ट्वेंटी वन ए में आता है, तो ऑप्शन डी वाले सही है, आर्टिकल ट्वेंटी वन है। Question number six, Kaziranga national park Bharat के कौन से प्रदेश में स्थित है? ऑप्शन है असम में, बी गुजरात में, सी उत्तर प्रदेश में या फिर डी मेघालय में। टाइम शुरू हो चुका है, सभी लोग जल्दी से बताएंगे काजीरंगा नेशनल पार्क भारत के कौन से प्रदेश में स्थित है? ऑप्शन आपके सामने है, असम में, गुजरात में, उत्तर प्रदेश में या फिर मेघालय में। चलिए जल्दी, टाइम अप। तो काजीरंगा नेशनल पार्क भारत के असम राज्य में स्थित है, तो ऑप्शन ए वाले से ही असम राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत में कुल कितने न्यायालय हैं? ऑप्शन है अट्ठाईस न्यायालय, बी पच्चीस न्यायालय, सी पैंतीस न्यायालय या फिर डी अड़तीस न्यायालय। टाइम शुरू हो चुका है और ये सारे क्वेश्चन आपके एनसीसी भर्ती के पूछे गए ओरिजिनल क्वेश्चन है, ठीक है। Tejas चैनल पर आपको सारे ओरिजिनल पेपर ही पढ़ाए जाते हैं, कोई साइड से नहीं। और टोटल ओरिजिनल क्वेश्चन आपको सोलह सौ से भी ज़्यादा अवेलेबल कराएगा, इसलिए आपके एग्जाम में सेम क्वेश्चन आते हैं, मैक्सिमम जगह सौ परसेंट, बाकी जगह eighty to ninety percent same. चलिए टाइम अप। तो भारत में कुल न्यायालय यानी हाईकोर्ट की संख्या पच्चीस है, यानी पच्चीस न्यायालय, तो ऑप्शन बी वाले से ही पच्चीस। Next question number eight, father of Indian missile technology किसे कहते हैं? ऑप्शन है A S Kiran Kumar, B doctor A P J Abdul Kalam को, सी राकेश के जैन को या फिर डी वेंकटरमन रामकृष्णन को। टाइम शुरू हो चुका है। Father of Indian missile technology किसे कहते हैं? तो सभी लोग जल्दी से बताएंगे।
बाकी शाम में आपकी क्लास आठ बजे कंटिन्यू, ठीक है, फुल ईयर। तो जिनको 2023 में भी एनसीसी लेना होगा आप उनको बोल देंगे आठ बजे क्लास करते रहेंगे। टाइम ऑफ। तो father of Indian missile technology doctor APJ Abdul Kalam को हम लोग कहते हैं, तो ऑप्शन बी वाले सही APJ Abdul Kalam. Next question number nine, Manipur की राजधानी कहाँ है? Option A Shimla, option B Imphal, option C Shillong या फिर ऑप्शन डी दिसपुर। टाइम शुरू हो चुका है। आप में से बहुत बच्चे ऐसे हैं जो बिल्कुल नहीं पढ़ते और उनको राज्य राजधानी में भी कंफ्यूजन होता है, अच्छे से उनको याद नहीं होता है, इसलिए आपको बढ़िया से पढ़ना पड़ेगा। बाकी सोलह सौ क्वेश्चन अच्छे से पढ़े, ठीक, सिलेक्शन कंफर्म, क्योंकि अभी तक अपना जितने लोगों ने टेस्ट दिया सौ परसेंट रिजल्ट है और मैक्सिमम लोग तो टॉप करते वहाँ पे, ठीक है, आप भी मेहनत करें। टाइम अप। तो मणिपुर की राजधानी इम्फाल है, ऑप्शन बी वाले से ही Imphal. Next question number ten, para Olympic खेल 2020 किस शहर में हुआ था? ऑप्शन है मालदीव में, बी मुंबई में, सी लंदन में या फिर डी टोक्यो में। टाइम शुरू हो चुका है। पारा ओलंपिक पूछा है नहीं, हैंडीकैप्ड लोगों का जो होता है, ठीक है, पैरालंपिक। पारा ओलंपिक खेल 2020 किस शहर में हुआ था पूछा है। ऑप्शन है मालदीव में, बी मुंबई में, सी लंदन में या फिर डी टोक्यो में। जल्दी सभी लोग बताएं, चलिए फास्ट, टाइम अप। तो पारा ओलंपिक खेल 2020 टोक्यो में हुआ था और ओलंपिक भी वहीं पे हुआ था, तो ऑप्शन डी वाले से ये टोक्यो में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन, भारत में सबसे कम जिला वाला राज्य कौन सा है? Option A Goa, B Sikkim, C Uttar Pradesh या फिर डी असम। टाइम शुरू हो चुका है। क्वेश्चन समझिएगा, बहुत इजी है। Which state having minimum district, यानी सबसे कम जिला किस राज्य में है? ऑप्शन ए गोवा में, ऑप्शन बी सिक्किम में, ऑप्शन डी सी उत्तर प्रदेश में या फिर ऑप्शन डी असम में। चलिए सबका सही होना चाहिए। टाइम अप। तो सबसे कम जिला गोवा में, ठीक है, तो ऑप्शन ए वाले सही है Goa. Next question number twelve, Bharat की प्रथम महिला आईपीएस कौन बनी? Option A Bachendri Pal, B Kiran Bedi, C Indira Gandhi या फिर डी पीटी उषा। टाइम शुरू हो चुका है। Write the name of first lady IPS of India. Option आपके सामने है, चलिए जल्दी, इसका आंसर सभी का सही होना चाहिए। ऑप्शन में बचेंद्री पाल, किरण बेदी, इंदिरा गांधी या फिर पीटी उषा। जल्दी, टाइम अप। तो प्रथम महिला आईपीएस किरण बेदी थी, ठीक है, तो ऑप्शन बी वाले सही है, Kiran Bedi. Next question number thirteen, Kaziranga national park Bharat के कौन से प्रदेश में स्थित है? ऑप्शन है असम में, बी गुजरात में, सी उत्तर प्रदेश में या फिर डी मेघालय में। टाइम शुरू हो चुका है।
काजीरंगा नेशनल पार्क भारत के कौन से प्रदेश में स्थित है? तो सभी लोग जल्दी से बताएंगे, सारे ओरिजिनल क्वेश्चन, इसलिए टेस्ट पूरा सत्तर का सत्तर, ठीक है, पचास मिनट में सत्तर क्वेश्चन, आपको कहीं नहीं पढ़ाया जाएगा इतना कम टाइम में, लिमिट टाइम में। जल्दी सभी लोग फास्ट, टाइम अप। तो काजीरंगा नेशनल पार्क ये असम में, ठीक है, तो ऑप्शन ए वाले से ही असम में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, भारत और पाकिस्तान के बीच अब तक कितनी बार युद्ध हुआ है? ऑप्शन ए दो बार, ऑप्शन बी तीन बार, ऑप्शन सी चार बार, या फिर ऑप्शन डी पांच बार। टाइम शुरू हो चुका है। भारत और पाकिस्तान के बीच अब तक कितनी बार युद्ध हुआ है? सभी लोग जल्दी से बताएंगे। ऑप्शन ए दो बार, ऑप्शन बी तीन बार, सी चार बार, या फिर ऑप्शन डी पांच बार। पाकिस्तान को कितने बार मारे हम लोग? टाइम अप। तो अभी तक भारत और पाकिस्तान के बीच टोटल चार बार यानी फोर टाइम्स युद्ध हुआ, तो ऑप्शन सी वाले सही है चार बार। Next question number fifteen, full form है, ध्यान देना। ए I D S AIDS का फुल फॉर्म लिखे। Option A acquired immune deficiency syndrome, option B acquired immune deficiency virus, option C anti immune deficiency syndrome, या फिर option D acquired immune difficult syndrome. Time शुरू हो चुका है। Full form of AIDS, twenty second he time मिलेगा, आपका टाइम चल रहा है बगल में, तो जल्दी सभी लोग बताएंगे। फुल फॉर्म में आप थोड़ा मिस्टेक करेंगे गलत, इसलिए अच्छे से स्पेलिंग ध्यान देना और अच्छे से याद करना पड़ेगा। चलिए जल्दी, और चार सेकंड है। गुड जोश, टाइम अप। तो एड्स का फुल फॉर्म होता है एक्वायर्ड इम्यून डेफिशिएंसी सिंड्रोम, तो ऑप्शन ए वाले से ये, बाकी सभी गलत हो। नेक्स्ट सिक्सटीन नंबर, सूर्य की किरण सबसे पहले किस देश की धरती पर पड़ती है? ऑप्शन है साउथ कोरिया की, ऑप्शन बी जापान की, ऑप्शन सी चीन की, या फिर ऑप्शन डी इंग्लैंड की धरती पर। टाइम शुरू हो चुका है। मतलब सन रेज यानी सूर्य की रोशनी सबसे पहले किस देश की धरती पर पड़ती है? ऑप्शन आपके सामने है। ऑप्शन है साउथ कोरिया की, बी जापान की, सी चीन की, या फिर डी इंग्लैंड की। चलिए फास्ट सभी लोग, टाइम अप। तो सबसे पहले सूर्य की किरण जापान की धरती पर पड़ती है, ऑप्शन बी वाले से ये जापान की। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन बनी? ऑप्शन है Shrimati Sarojini Naidu, option B Sushma Swaraj, option C Rabri Devi, या फिर ऑप्शन डी किरण बेदी। टाइम शुरू हो चुका है। बहुत इजी क्वेश्चन है बच्चा वाला। Write the name of first lady governor of India, यानी भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन बनी? ऑप्शन है Shrimati Sarojini Naidu, B Sushma Swaraj, C Rabri Devi, या फिर डी किरण बेदी।
जल्दी सभी लोग, सबका सही होना चाहिए। टाइम अप। तो पहली महिला राज्यपाल भारत की श्रीमती सरोजिनी नायडू बनी थी, ऑप्शन ए वाले से। कुछ लोग इंदिरा गांधी को भी बना देते हैं राज्यपाल, अरे भाई वो तो प्रधानमंत्री थी ना, तो ध्यान दीजिए। क्वेश्चन नंबर 18, सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है? ऑप्शन ए रूस, option B Bharat, option C America या फिर ऑप्शन डी चीन। टाइम शुरू हो चुका है। ये क्वेश्चन बहुत जगह इस बार भी पूछा है 2022 में, पिछले साल भी पूछा था। Which country having largest population, यानी सबसे ज़्यादा लोग किस देश में रहते हैं ये बताना है। ऑप्शन ए रूस, बी भारत, सी अमेरिका या फिर डी चीन। टाइम अप। तो सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश चीन है, ऑप्शन डी वाले से है। इसका जनसंख्या आपको पता है ना, लगभग 144 करोड़ लगभग। नेक्स्ट 19 नंबर, एफडीआई का फुल फॉर्म लिखो। Option A foreign direct investment, option B foreign director investment, C for direct investment या फिर D foreign direct invest. Time शुरू हो चुका है। Full form of FDI, option है ध्यान दीजिएगा, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है, बी में फॉरेन डायरेक्टर इन्वेस्टमेंट, सी में फॉर डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट या फिर ऑप्शन डी में है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्ट। चलिए फास्ट, ये सारे आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। टाइम अप। तो एफडीआई का फुल फॉर्म करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए वाले सही है, foreign direct investment. Next question number 20, NCC की स्थापना कब हुई? ऑप्शन ए 16 अप्रैल 1948 को, बी 16 जुलाई 1948 को, सी 15 जुलाई 1948 को या फिर डी 15 अप्रैल 1948 को। टाइम शुरू हो चुका है। When was NCC establish, यानी एनसीसी की स्थापना कब हुई थी? डेट के साथ आपको याद होना चाहिए। इसमें तो काफ़ी लोग गूगल वगैरह देखते हो, वहाँ पे गलत आंसर है। चलिए जल्दी, 16 अप्रैल, 16 जुलाई, 15 जुलाई या फिर 15 अप्रैल को हुई थी। फास्ट, टाइम अप। तो एनसीसी की स्थापना 16 जुलाई 1948 को हुई थी, ठीक है। जुलाई वाले सही है, बी वाले सही है, बाकी लोग गलत। नेक्स्ट 21 नंबर, भारत की आज़ादी के बाद पहला प्रधानमंत्री कौन था? Option Lal Bahadur Shastri, option B Narendra Modi, option C Pandit Jawaharlal Nehru या फिर ऑप्शन डी इंदिरा गांधी। टाइम शुरू हो चुका है। मतलब हमारा देश जब आज़ाद हुआ भारत, तब हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री कौन बने थे ये बताना है। देख रहे कितना क्वेश्चन को फंसा के बस पूछा, लेकिन क्वेश्चन वही है। Option Lal Bahadur Shastri, B Narendra Modi, C Pandit Jawaharlal Nehru या फिर इंदिरा गांधी। फास्ट, टाइम अप। तो भारत की आज़ादी के बाद पहले प्रधानमंत्री थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन सी वाले से ये नेहरू। नेक्स्ट 22 नंबर, मराठा साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? ऑप्शन है महाराणा प्रताप, बी छत्रपति शिवाजी महाराज, सी सम्राट अशोक या फिर डी रानी लक्ष्मीबाई। टाइम शुरू हो चुका है। क्वेश्चन वैसे बहुत इजी है, अगर आप पढ़े होंगे तो, नहीं तो इसमें भी कुछ लोग गलत बताएंगे, इतना आसान क्वेश्चन। मराठा साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? महाराणा प्रताप, शिवाजी, सम्राट अशोक या फिर रानी लक्ष्मीबाई। चलिए जल्दी, टाइम ऑफ। तो मराठा साम्राज्य के संस्थापक थे छत्रपति शिवाजी महाराज, तो ऑप्शन बी वाले सही है, शिवाजी। क्वेश्चन नंबर 23, अभी ध्यान दें, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन। इसमें से इनमें से अलग कौन से, यानी odd word. Option A crow, option B sparrow, option C goat या फिर ऑप्शन डी डक। टाइम शुरू हो चुका है। तो बच्चा लोग आपको इंग्लिश भी आना चाहिए, ठीक है, क्योंकि ये ऑप्शन इंग्लिश में ही दिया है, ऑप्शन हिंदी में नहीं है। वैसे क्रो मतलब कौआ, स्पैरो मतलब गौरैया, गोट मतलब बकरी और डक मतलब बतख। तो चलिए जल्दी सभी लोग भिन्न शब्द इनमें से ऑड वर्ड बताना है। टाइम अप। तो इनमें से अलग है गोट, यानी ये बकरी जानवर है, बाकी लोग पक्षी है, बर्ड्स। तो ऑप्शन सी वाले से ये गोट। क्वेश्चन नंबर 24, रामायण किसने लिखी है? ऑप्शन है महर्षि वेदव्यास ने, ऑप्शन बी महर्षि कवि ऋषि ने, ऑप्शन सी महर्षि वाल्मीकि ने या फिर ऑप्शन डी देवर्षि नारद ने। टाइम शुरू हो चुका है। Who wrote Ramayana? सभी लोग जल्दी से बताएंगे रामायण किसने लिखी है? वेदव्यास ने, कवि ऋषि, वाल्मीकि ने या फिर देवर्षि नारद ने। टाइम अप। तो रामायण महर्षि वाल्मीकि ने लिखा है, ठीक है, तो ऑप्शन सी वाले से ये Valmiki. Next question number 25, Metro Man के नाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन ए इंजीनियर श्रीधरन को, ऑप्शन बी लालू प्रसाद यादव को, ऑप्शन सी पीयूष गोयल को या फिर ऑप्शन डी अश्विनी वैष्णव को। टाइम शुरू हो चुका है, सभी लोग जल्दी से बताएं मेट्रोमैन के नाम से किस व्यक्ति को जानते हैं? चलिए फास्ट, और 2 सेकेंड, टाइम अप। तो मेट्रोमैन के नाम से इंजीनियर श्रीधरन को जाना जाता है, तो ऑप्शन ए वाले सही है श्रीधरन। नेक्स्ट 26 नंबर, भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन बनी? Option A Shrimati Sarojini Naidu, option B Shrimati Nirmala Sitharaman, option C Shrimati Indira Gandhi या फिर option D Shrimati Pratibha Devi Singh Patil. Time शुरू हो चुका है, तो सभी लोग जल्दी से बताएंगे। Write the name of first lady prime minister of India. Option Sarojini Naidu, Nirmala Sitharaman, Indira Gandhi या फिर प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। टाइम अप। तो भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी बनी थी, सी वाले सी। इसमें भी कुछ लोग सरोजिनी नायडू लिख दिए, थोड़ा ध्यान दीजिए जो लोग गलत हो। 27 नंबर, व्हाइट हाउस कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है जापान में, बी साउथ कोरिया में, ऑप्शन सी यूएसए में या फिर ऑप्शन इंग्लैंड में। टाइम शुरू हो चुका है। व्हाइट हाउस कहाँ पर स्थित है? आंसर सभी का जल्दी से आना चाहिए। चलिए फास्ट। ऑप्शन ए जापान में, बी साउथ कोरिया में, सी यूएसए में या फिर इंग्लैंड में। टाइम आपका इधर चल रहा है, ठीक है, टेस्ट पूरा दीजिएगा। टाइम अप। तो व्हाइट हाउस ये यूएसए में है, तो ऑप्शन सी वाले सही है, यूएसए में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 28, 2021 टोक्यो ओलंपिक में नीरज चोपड़ा ने किस खेल में गोल्ड मेडल जीता? ऑप्शन ए बैडमिंटन में, ऑप्शन बी जेवलिन थ्रो में, ऑप्शन सी हॉकी में या फिर ऑप्शन डी टेनिस में। टाइम शुरू हो चुका है। 2021 टोक्यो ओलंपिक में केवल नीरज चोपड़ा ने गोल्ड मेडल दिलाया था ना भारत को, तो इन्होंने किस खेल में गोल्ड मेडल जीता था, यानी इनका इवेंट कौन सा था? ऑप्शन ए है badminton, B javelin throw, C hockey या फिर डी टेनिस। चलिए फास्ट, टाइम अप। तो नीरज चोपड़ा ने 2021 टोक्यो में जेवलिन थ्रो यानी भाला फेंक में भारत को गोल्ड मेडल दिलाया, तो बी वाले सी है javelin throw. Next 29 number, स्वतंत्र भारत के पहले उप प्रधानमंत्री का नाम लिखिए। ऑप्शन है Lal Bahadur Shastri, option B Sardar Vallabh Bhai Patel, option C Pandit Jawaharlal Nehru या फिर option D Indira Gandhi. Time शुरू हो चुका है और टेस्ट आपको पूरा देना है, ठीक है, ये 70 क्वेश्चन का, क्योंकि 50 मिनट में ही 70 क्वेश्चन लिमिट है, क्योंकि आपको 50 क्वेश्चन के लिए जो आपका टेस्ट होता है एनसीसी का, इस बार सिर्फ 30 मिनट का ही टाइम दे रहे हैं लगभग सभी जगह, ठीक है। चलिए जल्दी, स्वतंत्र भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन थे? गुड जॉश, टाइम अप। तो हमारे स्वतंत्र भारत के पहले उप प्रधानमंत्री थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, तो ऑप्शन बी वाले सही है, वल्लभ भाई पटेल। नेक्स्ट, थर्टी नंबर, इसको ध्यान से समझिएगा, ठीक है। भारत पाकिस्तान युद्ध कब हुआ? ऑप्शन आपके सामने, यानी चार बार हुआ था ना, चारों ईयर दिया तो ध्यान से देखना। ऑप्शन है उन्नीस सौ सैंतालीस में, उन्नीस सौ बासठ में, उन्नीस सौ इकहत्तर में और उन्नीस सौ निन्यानवे में। ऑप्शन बी उन्नीस सौ सैंतालीस में, उन्नीस सौ पैंसठ में, उन्नीस सौ बासठ में और उन्नीस सौ निन्यानवे में। ऑप्शन सी उन्नीस सौ सैंतालीस में, उन्नीस सौ पैंसठ में, उन्नीस सौ इकहत्तर में और उन्नीस सौ निन्यानवे में। या फिर ऑप्शन डी उन्नीस सौ बासठ में, उन्नीस सौ पैंसठ में, उन्नीस सौ इकहत्तर में और उन्नीस सौ निन्यानवे में। टाइम शुरू हो चुका है, only twenty second, extra time बिल्कुल नहीं, तो आप ऑप्शन अच्छे से देखें नहीं तो फंस जाओगे, ठीक है। मतलब भारत पाकिस्तान युद्ध कब कब हुआ, चारों ईयर दिया, चार बार हुआ है। अभी थोड़ी देर पहले क्वेश्चन आया था कि चार बार हुआ, तो चारों टाइम दिया है, सबका सही होना चाहिए। चलिए फास्ट, और तीन सेकंड बचा, टाइम अप। तो भारत पाकिस्तान के युद्ध चार बार जो हुआ है वह उन्नीस सौ सैंतालीस में, फिर उन्नीस सौ पैंसठ में, उन्नीस सौ इकहत्तर में और फिर उन्नीस सौ निन्यानवे लास्ट कारगिल युद्ध। ऑप्शन सी वाले सही, बाकी सभी गलत हो। नेक्स्ट थर्टी वन, कंगारू से कौन से देश को जाना जाता है? ऑप्शन ए अंटार्कटिका को, बी फ्रांस को, सी ऑस्ट्रेलिया को या फिर डी ब्राजील को। टाइम शुरू हो चुका है। कंगारू से किस देश को जाना जाता है? सभी लोग जल्दी से बताएंगे, ऑप्शन आपके सामने है। चलिए फास्ट, कंगारू से कौन से देश को जाना जाता है? और दो सेकंड, टाइम अप। तो कंगारू से ऑस्ट्रेलिया को जानते हैं क्योंकि वहाँ पे सबसे ज़्यादा कंगारू पाए जाते हैं, तो ऑप्शन सी वाले C Australia. Question number thirty two, Tokyo Olympic 2021 में गोल्ड मेडल लेने वाले भारतीय खिलाड़ी का नाम लिखिए। Option A Sushil Kumar, option B Abhinav Bindra, option C Neeraj Chopra या फिर option D PV Sindhu. Time शुरू हो चुका है। इसका सौ परसेंट सही आंसर चाहिए सभी का, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले क्वेश्चन आया था कि गोल्ड मेडल जिन्होंने लिया था उनका नाम था कि वो किस खेल में गोल्ड मेडल लिए, तो आंसर सभी का सही होना चाहिए। चलिए जल्दी, अभी टोक्यो ओलंपिक 2021 में गोल्ड मेडल कौन खिलाड़ी लिया भारत का? फास्ट, टाइम अप। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी नीरज चोपड़ा। तो सी वाले से ये, बाकी सभी देख लो, अभी थोड़ी देर पहले तो आपको बताया था नीरज चोपड़ा, तो ध्यान रखिए। थर्टी थ्री, किम जोंग उन कौन से देश की है? ऑप्शन है साउथ कोरिया की, बी जापान की, सी चाइना की या फिर डी नॉर्थ कोरिया की। टाइम शुरू हो चुका है। किम जोंग उन कौन से देश की है? तो आंसर सभी का जल्दी से आना चाहिए। चलिए फास्ट, और पाँच सेकंड है। साउथ कोरिया, जापान, चाइना या फिर नॉर्थ कोरिया की। टाइम अप। तो किम जोंग उन ये नॉर्थ कोरिया का है, ठीक है। तो ऑप्शन डी वाले सी नॉर्थ कोरिया नहीं उत्तर कोरिया की। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, IIT का फुल फॉर्म लिखें। Option A International Institute of Technology, option B Indian Institute of Technology, option C Indian Institute Technology या फिर option D Indian Institute of Telecom. Time शुरू हो चुका है। आईआईटी पता है आप लोग सुने होंगे, यह भारत का इंजीनियरिंग कॉलेज है, तो इसका फुल फॉर्म बताना है। ऑप्शन आपके सामने है, सभी का सही होना चाहिए। चलिए जल्दी, full form of IIT. Good Josh, time up. तो आईआईटी का फुल फॉर्म होता है Indian Institute of Technology. Option B वाले सही है, बाकी लोग गलत हो। स्पेलिंग ध्यान देना, ठीक है, फुल फॉर्म पूरा सही होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? Option A doctor APJ Abdul Kalam, option B Shri Ramnath Kovind, option C doctor Rajendra Prasad या फिर option D Pandit Jawaharlal Nehru. Time शुरू हो चुका है। Who was the first president of India? Doctor APJ Abdul Kalam, Shri Ramnath Kovind, doctor Rajendra Prasad या फिर पंडित जवाहरलाल नेहरू। चलिए जल्दी, और तीन सेकंड टाइम बचा, टाइम अप। तो भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे doctor Rajendra Prasad, option C वाले सही है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, भारतीय सेना के कितने अंग हैं? ऑप्शन ए तीन अंग, ऑप्शन बी चार अंग, ऑप्शन सी पांच अंग या फिर ऑप्शन डी छह अंग। टाइम शुरू हो चुका है। भारतीय सेना के कितने अंग हैं? सभी लोग जल्दी से बताएंगे। India having how many armed forces? Option A तीन, बी चार, सी पांच या फिर डी छः। गुड जोश, टाइम अप। तो भारतीय सेना के तीन अंग है, पता है ना तीन अंग कौन कौन पूछता है लॉन्ग आंसर में, अक्सर बहुत जगह पूछा है, इंडियन आर्मी, इंडियन एयरफोर्स और इंडियन नेवी, तो याद रखना है। ऑप्शन ए वाले से तीन। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, NCC का फुल फॉर्म लिखो। Option A National Cadet Corps, B National Cadet Corps, C National Cadet Corps या फिर option D non cadet corps. Time शुरू हो चुका। स्पेलिंग ध्यान देना, इसका जो गलत करेगा आपका सिलेक्शन बिल्कुल नहीं होगा, इसलिए सौ परसेंट सही होना चाहिए, क्योंकि भाई आप एनसीसी लेने जा रहे हैं तो फुल फॉर्म वगैरह और उसके बारे में बेसिक क्वेश्चन पता होना चाहिए, और मैंने आपको सारे आंसर के साथ बता रखा, इसलिए पढ़िए अच्छे से।
What is the full form of NCC? Time up. तो एनसीसी का फुल फॉर्म करेक्ट आंसर होगा नेशनल कैडेट कोर। कोर का स्पेलिंग लिखते हैं C U R P S, but पढ़ते हैं कोर, इसलिए ध्यान रहे सी वाले से बाकी सभी गलत हो, आप लोग याद कर लेंगे बढ़िया से। क्वेश्चन नंबर 38, थिम्पू किस देश की राजधानी है? ऑप्शन है नेपाल की, बी श्रीलंका की, सी भूटान की या फिर डी थाईलैंड की। टाइम शुरू हो चुका है। Thimphu is the capital of which country? बहुत ईजी है, इसमें भी कुछ लोग गलत करते हैं, पता नहीं पढ़ते ही नहीं बिल्कुल। अरे भाई जब आपको आंसर सारा बता रखा तो पढ़ के आइए, टोटल 1600 से भी ज़्यादा क्वेश्चन आपको पढ़ने हैं। चलिए जल्दी, थिम्पू किस देश की राजधानी है? टाइम अप। तो थिम्पू ये भूटान की राजधानी है, ठीक है। कुछ लोग नेपाल लिख रहे हैं, तो पढ़िए आप लोग, तो सी वाले केवल सी, बाकी सभी गलत हो। नेक्स्ट 39 नंबर, अर्जुन पुरस्कार किसे दिया जाता है? ऑप्शन ए खिलाड़ियों को, ऑप्शन बी सैनिकों को, ऑप्शन सी कवियों को या फिर ऑप्शन डी अभिनेताओं को। टाइम शुरू हो चुका है। अर्जुन पुरस्कार किसे दिया जाता है? चलिए फास्ट। ऑप्शन ए खिलाड़ियों को, बी सैनिकों को, सी कवियों को या फिर डी अभिनेताओं को। टाइम और 2 सेकेंड, टाइम अप। तो अर्जुन पुरस्कार खिलाड़ियों को यानी प्लेयर्स को देते हैं, तो ऑप्शन ए वाले सही है, खिलाड़ियों को। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 40, मीराबाई चानू कौन सा मेडल जीता है? Option A gold medal, B bronze medal, option C silver medal या फिर option D none of these. Time शुरू हो चुका है। और कुछ लोग मीराबाई चानू को ही नहीं जानते होंगे, तो भाई ये आप पढ़ते रहो सारे मॉडल पेपर्स। ओलंपिक का ये ठीक है, ये ओलंपिक में मेडल भारत को दिलाई है, सबसे पहला मेडल ओलंपिक में इस बार। तो जल्दी बताएं मीराबाई चानू कौन सा मेडल जीती है? गोल्ड, ब्रॉन्ज, सिल्वर या फिर none of these. Time up. तो मीराबाई चानू ने इस बार भारत को सबसे पहला medal silver medal Tokyo Olympic में दिलाया था, तो ऑप्शन सी वाले C silver medal. Next 41, Bharat की पहली महिला राष्ट्रपति कौन थी? Option A Draupadi Murmu, option B Indira Gandhi, option C Shrimati Pratibha Devi Singh Patil या फिर option D Sarojini Naidu. Time शुरू हो चुका है। Who was the first lady president of India? सभी का सही होना चाहिए, बहुत इजी क्वेश्चन है। ऑप्शन में है द्रौपदी मुर्मू, इंदिरा गांधी, श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल या फिर सरोजिनी नायडू थी। टाइम अप। तो भारत की पहली महिला राष्ट्रपति श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल थी, ठीक है, ऑप्शन सी वाले सी। कुछ लोग द्रौपदी मुर्मू लिख दिए, अरे भाई द्रौपदी मुर्मू तो अभी दूसरी बनी है ना, सेकंड महिला, तो आप लोग थोड़ा पढ़ते रहिए। 42, तीनों सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? ऑप्शन ए थल सेनाध्यक्ष, ऑप्शन बी सीडीएस, ऑप्शन सी राष्ट्रपति या फिर ऑप्शन डी रक्षा मंत्री। टाइम शुरू हो चुका है। तीनों सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? सभी लोग जल्दी से बताएंगे। चलिए फास्ट। ऑप्शन में है थल सेनाध्यक्ष, सीडीएस, राष्ट्रपति और रक्षा मंत्री। गुड जोश, टाइम अप। तो तीनों सेनाओं के सर्वोच्च कमांडर नहीं, आर्मी, एयरफोर्स और नेवी तीनों के सर्वोच्च कमांडर होते हैं राष्ट्रपति। तो ऑप्शन सी वाले सही है, सीडीएस वाले गलत हो, राष्ट्रपति होगा, ठीक है, प्रेसिडेंट होते हैं। 43 नंबर, 2020-21 ओलंपिक खेल कहाँ हुआ? ऑप्शन ए पेरिस में, बी अहमदाबाद में, ऑप्शन सी टोक्यो में या फिर ऑप्शन डी फ्रांस में। टाइम शुरू हो चुका है। 2020-21 ओलंपिक खेल कहाँ हुआ? ऑप्शन आपके सामने है। ऑप्शन ए पेरिस में, बी अहमदाबाद में, सी टोक्यो में या फिर ऑप्शन डी फ्रांस में। तो सभी लोग जल्दी से बताएं। टाइम अप। तो 2020-21 ओलंपिक खेल सिंपल क्वेश्चन था, ये टोक्यो में हुआ है, तो ऑप्शन सी वाले से ये टोक्यो में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 44, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? Option A C Rajagopalachari, option B Lord Mountbatten, option C Lord Curzon या फिर option D Sardar Vallabh Bhai Patel. Time शुरू हो चुका है, सभी लोग जल्दी से बताएंगे। मतलब इंडिपेंडेंट इंडिया के फर्स्ट गवर्नर जनरल कौन थे? C Rajagopalachari, Lord Mountbatten, Lord Curzon या फिर सरदार वल्लभ भाई पटेल। गुड जोश, चलिए अगला टाइगर, टाइम अप। तो स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे लॉर्ड माउंटबेटन, ऑप्शन बी वाले चाहिए लॉर्ड माउंटबेटन। क्वेश्चन नंबर 45, सेना को कितने कमांड में बांटा गया है? ऑप्शन ए 7 कमांड में, ऑप्शन बी 5 कमांड में, ऑप्शन सी 4 कमांड में या फिर ऑप्शन डी 3 कमांड में। टाइम शुरू हो चुका है।
मतलब आर्मी का पूछ रहा है, ठीक है, सेना मतलब आर्मी को सेना बोलते हैं, तो इसके कितने कमांड होते हैं? सात कमांड, पाँच कमांड, चार कमांड या फिर तीन कमांड। और जब आप एनसीसी ज्वाइन करें तो आपको सातों पांचों जितने कमांड होते हैं उसका नाम भी पढ़ना पड़ेगा और हेडक्वार्टर। टाइम ऑफ। तो सेना को टोटल सात कमांड में बांटा गया, तो ऑप्शन ए वाले से सात कमांड में। नेक्स्ट फोर्टी सिक्स नंबर, भारत में सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? ऑप्शन है Rajasthan, option B Madhya Pradesh, option C Uttar Pradesh या फिर ऑप्शन डी महाराष्ट्र। टाइम शुरू हो चुका है, तो सभी लोग जल्दी से बताएंगे। पॉपुलेशन पूछा, ध्यान रहे, which state of India having largest population, मतलब सबसे ज़्यादा लोग भारत के किस राज्य में रहते हैं? राजस्थान में, मध्य प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में या फिर महाराष्ट्र में। टाइम अप। तो भारत में सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला राज्य अपना यूपी है, ठीक है, तो ऑप्शन सी वाले सी उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट फोर्टी सेवन, भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है? ऑप्शन है hockey, option B cricket, option C football या फिर ऑप्शन डी बैडमिंटन। टाइम शुरू हो चुका है। बहुत इजी क्वेश्चन है, इसका सौ परसेंट सही चाहिए, ठीक है, इसमें जो गलत कर दिया फिर आपको पनिश किया जाएगा। Which is the national game of India? Bharat का राष्ट्रीय खेल क्या है? हॉकी, क्रिकेट, फुटबॉल या फिर बैडमिंटन। टाइम अप। तो भारत का राष्ट्रीय खेल हॉकी है, ऑप्शन ए वाले सी सबसे एक दो लोग बस गलत हो, तो आप लोग थोड़ा ध्यान दो, हॉकी होता है, ठीक है। Forty eight number, I S R O ISRO का फुल फॉर्म लिखें। Option A the Indian Space Research Orientation, option B the Indian Space Research Organisation, option C the Indian Space Research Organisation या फिर option D the Independent Space Research Organisation. Time शुरू हो चुका है। अब भाई आप लोग इसी फुल फॉर्म को देख लो, कितना डिफिकल्ट बन गया है। अगर आप थोड़ा सा मिस्टेक करेंगे तो आप गलत होने वाले, इसलिए स्पेलिंग को ध्यान से देखना है और आप तभी बता पाएंगे जब आपको याद होगा। फुल फॉर्म ऑफ इसरो क्या होता है, ऑप्शन आपके सामने है और तीन सेकंड है, टाइम अप। तो इसरो का फुल फॉर्म होता है the Indian Space Research Organisation, तो ऑप्शन बी वाले सी, बाकी सभी गलत। नेक्स्ट फोर्टी नाइन, इंडियन आर्मी का सर्वोच्च वीरता पुरस्कार कौन सा है? ऑप्शन है Mahavir Chakra, option B Ashok Chakra, option C Kirti Chakra या फिर ऑप्शन डी परमवीर चक्र। टाइम शुरू हो चुका है, चलिए फास्ट।
इंडियन आर्मी यानी भारतीय सेना का सबसे बड़ा वीरता पुरस्कार बहादुरी के लिए दिया जाने वाला पुरस्कार कौन सा है? महावीर चक्र, अशोक चक्र, कीर्ति चक्र या फिर परमवीर चक्र। और इसके बाद ट्वेंटी क्वेश्चन बताया, ठीक है, तो पूरा टेस्ट देना है, टाइम अप। तो इंडियन आर्मी का सबसे बड़ा वीरता पुरस्कार परमवीर चक्र है, ठीक है, तो ऑप्शन ए वाले सी परमवीर चक्र, जिसको शॉर्ट में हम लोग पीवीसी भी लिखते हैं। नेक्स्ट फिफ्टी नंबर, पुतिन किस देश के राष्ट्रपति हैं? ऑप्शन है फ्रांस के, ऑप्शन बी रूस के, ऑप्शन सी अमेरिका के या फिर ऑप्शन डी चीन के। टाइम शुरू हो चुका है। पुतिन किस देश के राष्ट्रपति यानी प्रेसिडेंट हैं? चलिए जल्दी, यूक्रेन युद्ध याद है ना? ऑप्शन ए में फ्रांस के, बी रूस के, सी अमेरिका के या फिर ऑप्शन डी चीन के। चलिए फास्ट, टाइम अप। तो पुतिन रूस यानी रसिया के राष्ट्रपति हैं, ऑप्शन बी वाले सी रूस के। नेक्स्ट 51 साइंस का क्वेश्चन है, बंदूक से गोली छोड़ने पर पीछे धक्के लगता है, मतलब उसका रीजन। ऑप्शन है न्यूटन के गति का पहला नियम के कारण, बी न्यूटन की गति का दूसरा नियम के कारण, ऑप्शन सी न्यूटन के गति का तीसरा नियम के कारण या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। टाइम शुरू हो चुका है। बंदूक से जो हम लोग गोली छोड़ते हैं तो पीछे की ओर झटका क्यों देता है ये बताना है। आप एनसीसी ज्वाइन करेंगे तो आपको फायर करने के लिए भी मिलता है, ठीक है, कैंप जब भी लगेगा तो आपको फायरिंग मिलेगा और इसका स्पेशल कैंप भी लगता है। अगर आप अच्छी फायरिंग करते हैं तो आगे दिल्ली तक आप जा सकते हैं। चलिए जल्दी, टाइम अप। तो बंदूक से गोली छोड़ने पर पीछे धक्का लगता है न्यूटन के गति का तीसरा नियम कारण, ठीक है, ऑप्शन सी वाले सही है। क्वेश्चन नंबर 52, बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? ऑप्शन ए गंगा नदी को, ऑप्शन बी सरयू नदी को, ऑप्शन सी कोसी नदी को या फिर ऑप्शन डी सोन नदी को। टाइम शुरू हो चुका है। बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? सभी लोग जल्दी से बताएंगे। चलिए फास्ट, गंगा नदी को, सरयू नदी को, कोसी नदी को या फिर सोन नदी को। और दो सेकंड, टाइम अप। तो बिहार का शोक कोसी नदी को कहते हैं, तो ऑप्शन सी वाले सी कोसी नदी को। 53 नंबर, ध्यानचंद किस खेल से संबंध रखता है? ऑप्शन ए क्रिकेट से, ऑप्शन बी हॉकी से, ऑप्शन सी कबड्डी से या फिर ऑप्शन डी फुटबॉल से। टाइम शुरू हो चुका है। मेजर ध्यानचंद को जानते हैं ना, वही क्वेश्चन है, शॉर्ट में पूछा है कि ध्यानचंद किस खेल से संबंध रखते हैं, मतलब ये कौन सा खेल खेलते थे। ऑप्शन आपके सामने है, क्रिकेट, हॉकी, कबड्डी या फुटबॉल से।
टाइम अप। तो ध्यानचंद का संबंध हॉकी से था, इनको हॉकी के जादूगर के नाम से जानते हैं। ऑप्शन बी वाले सही, हॉकी से। 54 नंबर मैथमेटिकल क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में पूछा है। 64 का वर्गमूल बताओ, यानी 64 का वर्गमूल। ऑप्शन है 6, ऑप्शन बी 7, ऑप्शन सी 8 या फिर ऑप्शन डी 9। टाइम शुरू हो चुका है। वर्गमूल समझते हैं ना, इंग्लिश में स्क्वायर रूट, तो 64 का स्क्वायर रूट कितना होता है? स्क्वायर रूट ऑफ 64। चलिए फास्ट, ऑप्शन आपके सामने है, 64 का वर्गमूल बताओ। सबका सही होना चाहिए, बहुत इस सेकंड थर्ड क्लास का क्वेश्चन एकदम जीरो लेवल का। टाइम अप। तो 64 का वर्गमूल यानी स्क्वायर रूट ऑफ 64 होता है 8, ऑप्शन सी वाले सही 8। 55 number, full form of DRDO लिखें। Option A defence research and department organisation, option B defence rescue and development organisation, option C defence research and development organisation या फिर option D department research and development organisation. Time शुरू हो चुका है। लॉन्ग फुल फॉर्म है तो थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा, चलिए जल्दी। फुल फॉर्म ऑफ डीआरडीओ सभी लोग जल्दी से बताएंगे, चलिए फास्ट। और उरी हमला में जो ड्रोन था डीआरडीओ नहीं बनाया था ना। टाइम अप। तो डीआरडीओ का फुल फॉर्म होता है defence research and development organisation, तो ऑप्शन सी वाले सही है। नेक्स्ट 56 नंबर बच्चा वाला क्वेश्चन आ गया। भारत की राष्ट्रीय मिठाई क्या है? Option A rasgulla, option B peda, option C jalebi या फिर ऑप्शन डी लड्डू। टाइम शुरू हो चुका है। बच्चा कुछ लोग के तो मुंह में भी पानी आ रहा होगा, तो इसका आंसर सभी का सही होना चाहिए। जल्दी 20 सेकंड के अंदर बता दो सभी लोग। National sweet of India, option A rasgulla, option B peda, option C jalebi या फिर लड्डू। टाइम अप। तो भारत की राष्ट्रीय मिठाई जलेबी है, तो ऑप्शन सी वाले सही है jalebi. Next 57 number, golden temple कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए जयपुर में, ऑप्शन बी अमृतसर में, ऑप्शन सी पटना में या फिर ऑप्शन डी कोलकाता में। टाइम शुरू हो चुका है। गोल्डन टेम्पल समझ रहे हैं ना, वही क्वेश्चन है। स्वर्ण मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन आपके सामने है, जयपुर में, अमृतसर में, पटना में या फिर कोलकाता में। सबका सही होना चाहिए, बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत जगह पूछता है। टाइम अप। तो गोल्डन टेम्पल ये अमृतसर में, तो ऑप्शन बी वाले सही है, अमृतसर में। नेक्स्ट 58 नंबर, गांधी जयंती कब मनाई जाती है? ऑप्शन ए 14 नवंबर को, ऑप्शन बी 5 अक्टूबर को, ऑप्शन सी 5 सितंबर को, या फिर ऑप्शन डी 2 अक्टूबर को। टाइम शुरू हो चुका है। टाइम इधर आपका चलते रहता है, ठीक है। 20 सेकंड के अंदर ही आंसर बताना है, तभी आप विनर होंगे। 70 में 70 सही होता है तो। और काउंट करते रहना कितना सही हो रहा है, और टेस्ट पूरा डेली। गांधी जी का जन्मदिवस कब मनाते हैं? ऑप्शन आपके सामने है। चलिए फास्ट, गुड जोश, टाइम अप। तो गांधी जयंती प्रत्येक वर्ष 2 अक्टूबर को मनाई जाती है, तो ऑप्शन डी वाले सही है, 2 अक्टूबर। नेक्स्ट 59 नंबर, आर्मी विंग में एनसीसी की शुरुआत कब से हुई? ऑप्शन ए 1946 में, ऑप्शन बी 1948 में, ऑप्शन सी 1950 में, या फिर ऑप्शन डी 1952 में। टाइम शुरू हो चुका है। तीन विंग्स है ना, आर्मी विंग, एयर विंग और नॉल विंग। तो आर्मी विंग में एनसीसी कब से शुरू किया गया? सबसे पहले इसी में हुआ था। सभी लोग जल्दी से आंसर बताएं। ऑप्शन है 1946 में, 1948 में, 1950 में, या फिर 1952 में। चलिए फास्ट, टाइम अप। तो आर्मी विंग में एनसीसी की शुरुआत 1948 में की गई थी, ठीक है। तो बी वाले सही है, 1948 में। 60 नंबर, वर्ष 2021 में भारत का ओलंपिक गोल्ड मेडल विजेता किस खेल से संबंध रखता है? ऑप्शन है हॉकी से, ऑप्शन बी क्रिकेट से, ऑप्शन सी जेवलिन थ्रो से, या फिर ऑप्शन डी कबड्डी से। टाइम शुरू हो चुका। ये देख लो क्वेश्चन वही है, बट क्वेश्चन को दूसरे तरीका से पूछा है, इसलिए आपको सारे क्वेश्चन याद करने पड़ेंगे। चलिए फास्ट। 2021 में भारत को जिसने ओलंपिक गोल्ड मेडल दिलाया वह खिलाड़ी कौन से खेल से थे, ये बताना। अभी थोड़ी देर पहले क्वेश्चन आया था उनके नाम के साथ। टाइम अप। तो 2021 भारत का ओलंपिक गोल्ड मेडल विजेता जेवलिन थ्रो से थे, यानी नीरज चोपड़ा, भाला फेंक। तो ऑप्शन सी वाले से जेवलिन थ्रो से। नेक्स्ट 61 नंबर, विटामिन डी का सबसे अच्छा स्रोत बताएं। ऑप्शन है मशरूम, ऑप्शन बी बादाम, ऑप्शन सी सूर्य की रोशनी, या फिर ऑप्शन डी संतरे का जूस। टाइम शुरू हो चुका है। Best source of vitamin D option आपके सामने है। मतलब विटामिन डी सबसे आसानी से हम लोग को कहाँ से मिलती है? मशरूम से, बादाम से, सूर्य की रोशनी से, या फिर संतरे के जूस से। टाइम अप। तो विटामिन डी का सबसे अच्छा स्रोत सूर्य की रोशनी यानी सनलाइट है, तो ऑप्शन डी सी वाले सही है, सूर्य की रोशनी यानी धूप। नेक्स्ट 62 नंबर, ब्रह्मोस क्या है? Option A missile, option B supersonic cruise missile, option C bomb, या फिर ऑप्शन डी टैंक। टाइम शुरू हो चुका। इसमें भी काफ़ी लोग फंसते हो, जबकि ये क्वेश्चन बहुत जगह और बहुत ईजी है, बहुत जगह पूछा है। What is called BrahMos?
ऑप्शन में है missile, supersonic cruise missile, bomb या फिर टैंक। टाइम अप। तो BrahMos is a supersonic cruise missile, तो ऑप्शन बी वाले से supersonic cruise missile, not missile, missile वाले गलत हो। 63 नंबर, ए एन ओ का फुल फॉर्म लिखे। Option A associate NCC office, option B associate national officer, option C associate NCC officer या फिर option D academy NCC officer. Time शुरू हो चुका है। Full form of A N O, ये आपके एनसीसी टीचर होते हैं, इनका फुल फॉर्म नहीं बताओगे फिर वो गुस्सा हो जाएंगे, इसलिए सबका सही होना चाहिए। ऑप्शन आपके सामने है, चलिए फास्ट। ए एन ओ का फुल फॉर्म क्या होता है? टाइम अप। तो ए एन ओ का फुल फॉर्म होता है associate NCC officer, option C वाले सही है, बाकी लोग गलत। नेक्स्ट 64 नंबर, 1962 की लड़ाई किस किस देश के बीच हुई थी? ऑप्शन ए भारत और पाकिस्तान के बीच, ऑप्शन बी भारत और श्रीलंका के बीच, ऑप्शन सी भारत और चीन के बीच, या फिर ऑप्शन डी भारत और अमेरिका के बीच। टाइम शुरू हो चुका है। इसका आंसर भी सभी का सही होना चाहिए, बहुत इजी क्वेश्चन है, बशर्ते क्वेश्चन थोड़ा घुमा फिरा के पूछता है। उन्नीस सौ बासठ की लड़ाई किस किस देश के बीच यानी किन दो देशों के बीच हुई थी? ऑप्शन आपके सामने भारत पाकिस्तान, भारत श्रीलंका, भारत चीन या फिर भारत अमेरिका के बीच। जल्दी टाइम अप। तो उन्नीस सौ बासठ की लड़ाई भारत और चीन के बीच हुई थी, तो ऑप्शन सी वाले सी इंडिया और चाइना। नेक्स्ट 65 नंबर, कुत्ते के काटने से कौन सी बीमारी होती है? Option A scurvy, option B beriberi, option C rabies या फिर ऑप्शन डी डेंगू। टाइम शुरू हो चुका है। बच्चा वाला क्वेश्चन है, which disease caused by dog bite? Option है स्कर्वी, बेरी बेरी, रेबीज या फिर डेंगू। टाइम अप। तो कुत्ते के काटने से रेबीज होता है, तो सी वाले सही है रेबीज, बाकी सभी गलत है। आप लोग थोड़ा पढ़ो बढ़िया से, क्योंकि सेम क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। क्वेश्चन नंबर 66, विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? Option A scurvy, option B beriberi, option C rabies या फिर ऑप्शन डी डेंगू। टाइम शुरू हो चुका है।
Which disease caused by lack of vitamin C? Option आपके सामने है, स्कर्वी, बेरी बेरी, रेबीज या फिर डेंगू। कौन सी बीमारी होती है विटामिन सी की कमी से? चलिए जल्दी, दो सेकंड बचा है, टाइम अप। तो विटामिन सी की कमी से होने वाला रोग का नाम है स्कर्वी। सी से स तो स्कर्वी, ठीक है, स से, तो ध्यान रहे ये वाले से ही स्कर्वी। सिक्सटी सेवन नंबर, भारत में एनसीसी के कुल कितने बटालियन हैं? ऑप्शन है आठ सौ चौवालीस बटालियन, ऑप्शन बी आठ सौ चौदह बटालियन, ऑप्शन सी आठ सौ चौंतीस बटालियन या फिर ऑप्शन डी आठ सौ चौवन बटालियन। टाइम शुरू हो चुका है। मतलब पूरे इंडिया में एनसीसी के कुल कितने यूनिट हैं, बटालियन, ये बताना है। ऑप्शन आपके सामने है आठ सौ चौवालीस बटालियन, आठ सौ चौदह बटालियन, आठ सौ चौंतीस बटालियन या फिर आठ सौ चौवन बटालियन। चलिए जल्दी, जो लोग पढ़े होंगे वही बता पाएंगे, बाकी लोग तो तुक्का लगाओगे। टाइम अप। तो भारत में एनसीसी की कुल आठ सौ चौदह बटालियन है, तो ऑप्शन बी वाले सी आठ सौ चौदह। सिक्सटी एट नंबर, महाभारत का युद्ध कहाँ पर हुआ था? ऑप्शन है हरियाणा में, ऑप्शन बी जम्मू कश्मीर में, ऑप्शन सी बिहार में या फिर ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश में। टाइम शुरू हो चुका है। महाभारत का युद्ध कहाँ पर हुआ था? सभी लोग जल्दी से बताएंगे। ऑप्शन है हरियाणा में, जम्मू कश्मीर में, बिहार में या फिर उत्तर प्रदेश। चलिए फास्ट, याद है ना कुरुक्षेत्र कहाँ पे, जहाँ पे हुआ था। टाइम अप। तो महाभारत का युद्ध हरियाणा में हुआ था और जगह का नाम है कुरुक्षेत्र, तो ऑप्शन ए वाले सही हरियाणा में। नेक्स्ट सिक्सटी नाइन मैथमेटिकल क्वेश्चन है, इसके लिए आपको मिलेंगे फोर्टी सेकंड्स, क्योंकि इसको सॉल्व करके बताना होगा। यदि एक अनुपात आठ डबल रेशियो तो खाली स्थान रेशियो एक सौ पच्चीस। ऑप्शन है आठ, ऑप्शन बी एक सौ पच्चीस बाई आठ, ऑप्शन सी एक सौ पच्चीस या फिर ऑप्शन डी एक सौ पंद्रह बट्टा आठ। टाइम शुरू हो चुका है, फोर्टी सेकंड, ठीक है। इसको सॉल्व कैसे करते हैं भाई, आप लोग सोल्यूशन देख लो। सिंगल रेशियो का मतलब होता है बाई, यानी वन बाई एट, यहाँ पर एक्स मान लेते हैं। डबल रेशियो का मतलब होता है इक्वल टू एक्स रेशियो है तो बाई एक सौ पच्चीस, इसको करते क्रॉस मल्टीप्लाई, एक सौ पच्चीस आ गया, एक्स इधर ही रह गया, ठीक है, एक्स को इधर नीचे ला, एक सौ पच्चीस को इधर ले गए, तो क्या हो गया एक्स इंटू एट, एक सौ पच्चीस इंटू वन। तो अब एक्स इक्वल टू कितना होगा, एक सौ पच्चीस बाई एट होगा ना, तो आंसर होगा one twenty five by eight. तो किसका किसका आंसर एक सौ पच्चीस बटा आठ है वही सही होगा। बाकी लोग सोल्यूशन देख लो, ठीक है, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई से सॉल्व करते हैं, तो ध्यान दें ऑप्शन बी वाले सी एक सौ पच्चीस बटा आठ यानी one twenty five by eight. Next last question आज का, एनसीसी में एक्टिविटीज के लिए कौन जिम्मेदार है? Option A CO, option B ANO, option C army chief या फिर option D defence minister. Time शुरू हो चुका है, चलिए फास्ट। मतलब जो भी हम लोग एनसीसी में कार्यक्रम करते हैं, जो कुछ भी होता है, उसकी जिम्मेवारी किसकी होती है? सीओ जो आपके एनसीसी बटालियन के हेड होते हैं, एएनओ जो आपके एनसीसी टीचर होते हैं, आर्मी चीफ जो हमारे आर्मी के जनरल होते हैं, या फिर डिफेंस मिनिस्टर नहीं रक्षा मंत्री का। चलिए जल्दी, टाइम ऑफ। तो एनसीसी में एक्टिविटीज के लिए जिम्मेदारी होती है आपके एएनओ या एनसीसी टीचर की, ठीक है। इसका फुल फॉर्म होता है एसोसिएट एनसीसी ऑफिसर, तो ऑप्शन बी वाले से ही एएनओ। अभी कमेंट करके बताएं कि विनर कौन कौन है, मतलब सेवेंटी में सेवेंटी किसका सही है, वही होगा विनर। आप सभी को बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेसन। और पचास मिनट में सत्तर क्वेश्चन सॉल्व करना इतना बच्चों का खेल नहीं है, इसलिए बाकी लोग अच्छे से पढ़े। सारे क्वेश्चन आपके सेम एग्जाम में आते हैं और क्लास कंटिन्यू करेंगे, शाम में आठ बजे क्लास होती है, ठीक। और डेली आप टेस्ट देंगे, ठीक है। फिर जो लोग चैनल सब्सक्राइब नहीं किया आप चैनल सब्सक्राइब करेंगे ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट टेस्ट में, अभी के लिए इतना ही। सभी को बेस्ट ऑफ लक, धन्यवाद, जय हिंद।